जय हिंद साथियों, मैं उत्तम चौहान आप सभी का Pinnacle के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है हम जो हैं TCS MCQ कर रहे हैं, जो delhi police constable के एग्जाम में आए हैं या फिर जीडी के एग्जाम में आए हैं, उन सभी को कर रहे हैं। पा-, 5000 हमारी जो TCS MCQ book है उसके क्वेश्चंस का सॉल्यूशन कर रहे हैं या फिर उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। हम जो है साइंस से स्टार्ट करेंगे, साइंस के क्वेश्चन जो हैं इस बुक के करेंगे। अगर आपके पास ये बुक नहीं है तो आप मार्केट से ले सकते हैं। चलिएगा स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। सबसे पहले हम biology को करेंगे और जितने भी delhi police में, कांस्टेबल में, एसआई में या जीडी में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी को हम एक्सप्लेनेशन के साथ करेंगे, ताकि और आगे जो एग्जाम आएंगे उनमें जो है ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे सेम टू सेम या फिर इनसे मिलते जुलते, तो इसी पैटर्न पर जो है हम इनको एक्सप्लेन करेंगे। चलिएगा स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक जो है, फर्स्ट जो है हम biology को करेंगे। सभी को पता है बायो का मतलब होता है लिविंग और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी कि किसी भी लिविंग चीज़ की अगर अपन स्टडी कर रहे हैं तो उसको अपन biology कहते हैं। वास्तव में लिविंग जो स्टडी जो है उसका जो पिता जो है, फादर जो है, वो एरिस्टोटल को माना जाता है, यानी कि biology के फादर एरिस्टोटल हैं। उन्होंने बताया था कि लिविंग केवल प्लांट और एनिमल ही है, या तो फिर प्लांट है या फिर एनिमल है। हालांकि बाद में बहुत छोटे-छोटे जीवों का भी पता चला जो लिविंग होते हैं। आप सभी को बता दूं कि लिविंग कौन होते हैं। लिविंग वो चीज़ होती है जिसके पास सेल होती है, यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जो सेल यानी कि कोशिका से बनी है वो आपकी लिविंग कहलाती है। तो आप हम लिविंग के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है उसको देखते हैं। चलिएगा, हम जो है सबसे पहले जो है हमारा जो पहला टॉपिक है वो साइंटिफिक नेम से है। साइंटिफिक नेम हालांकि थोड़े अटपटे होते हैं, फिर भी मैं जो है आपको दो तीन बातें बताऊंगा इसके बारे में। देखिएगा, जो नाम होता है या फिर आप कह सकते हो biological nomenclature, biological nomenclature, biological biological nomenclature, या फिर आप कह सकते हो बायोलॉजिकल नेम, और या फिर बायोलॉजिकल नेम, या फिर आप कह सकते हो, या फिर आप कह सकते हो साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम। देखिए biology के अंदर हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को कुछ नाम दिए गए हैं जिनको अपन बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर कहते हैं, बायोलॉजिकल नेम कहते हैं, या फिर बाइनोमियल भी कहते हैं इसको, या फिर हम इसको बाइनोमियल भी कहते हैं। जो biology का नोमेनक्लेचर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है ये किस प्रकार का है, ये आपका बाइनोमियल है, यानी कि दो नाम से मिलकर जो है biology के नाम बने हुए हैं। यानी कि बाइनोमियल का मतलब ये है कि इसके अंदर टू नेम्स हैं, दो नेम्स हैं। दो नेम किसके हैं मैं आपको बता देता हूं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं ह्यूमन की, अगर मैं बात करूं ह्यूमन की, तो ह्यूमन का बायोलॉजिकल नेम जो होता है वो होमो सेपियंस होता है, सेपियंस होता है। होमो सेपियंस जो है आपके ह्यूमन का नाम है, जिसमें होमो जो है आपका जीनस है। किसी भी एनिमल का फर्स्ट लेटर, नोमेनक्लेचर में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसी भी नोमेनक्लेचर में फर्स्ट लेटर क्या होता है, जीनस का नाम होता है, और जो सेकंड लेक्चर, लेटर जो आपका होता है वो स्पीसीज का नाम होता है। स्पीसीज किस स्पीसीज से बिलोंग करता है उसका जो है ये नाम होता है। ठीक है, आप सभी को पता होगा जो biology जो है वो अलग-अलग पैटर्न में डिवाइड की गई है। जैसे सबसे पहले जो है हम, अ, डोमेन को पढ़ते हैं कि हम यूकैरियोटिक एनिमल्स हैं, उसके बाद हम पढ़ते हैं किंगडम्स को, जैसे कि हम एनिमल किंगडम में हैं, उसके बाद हम पढ़ते हैं फाइलम्स को, जैसे कि हम कोर्डेटा में हैं। मैं आपको बता देता हूं कैसा होता है। सब स्टार्टिंग में हम डोमेन पढ़ते हैं। डोमेन मतलब हम किस प्रकार के एनिमल हैं, यानी कि हम यूकैरियोटिक हैं, यूकैरियोटिक्स हैं। यूकैरियोटिक्स का मतलब वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जिनके पास डेवलप सेल होती है, उनको अपन बोलते हैं यूकैरियोटिक्स। उसके बाद अपन किंगडम्स को पढ़ते हैं। किंगडम, पांच किंगडम आप सभी को पता है होती हैं, जिसमें हम जो हैं एनिमल किंगडम से बिलोंग करते हैं। मैं अपनी बात कर रहा हूं और किसी की बात नहीं कर रहा हूं। फिर हम फाइलम पढ़ते हैं। आप सभी को पता होगा एनिमल्स को ग्यारह फाइलम के अंदर बांटा गया है और हम जो हैं कोरडेटा से बिलोंग करते हैं, कोरडेटा से बिलोंग करते हैं। उसके बाद हम क्लास को पढ़ते हैं, मैं डायरेक्टली जल्दी जल्दी बता देता हूं। फिर ऑर्डर देखते हैं, ऑर्डर के बाद हम फैमिली को देखते हैं, हम किस फैमिली से हैं। जैसे हम होमोनिडा फैमिली से हैं, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, होमोनिडा फैमिली। हमारी फैमिली जो है वो कैसी है, होमोनिडा। हम, हमारा किंगडम कौन है, एनिमल। हमारा फाइलम कौन है, कोरडेटा। और लास्ट जो हम पढ़ते हैं, सबसे छोटा जो पढ़ते हैं, हमारा जीनस पढ़ते हैं, और हमारा जीनस जो है वो क्या है, हमारा जीनस होमो है। क्या है, होमो है। और फिर लास्ट हम पढ़ते हैं स्पीसीज, हमारी स्पीसीज जो है वो, वो स्पीसीज है। ठीक है, तो ये आप सब चीजें पढ़ते हो ह्यूमन के बारे में। तो आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ऑर्डर भी पूछा जा सकता है। ये ऑर्डर होता है सबसे बड़ा, छो-, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, ऐसे करके सबसे छोटा जो है लास्ट में आपका आता है। I hope ये चीजें आप समझते होगे। तो किसी भी चीज को जब हम नाम देते हैं तो ऐसे नाम देते हैं, जैसे ह्यूमन को आपने नाम दिया होमो सेपियंस। मैं ये क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि आपको इन चीजों का पता होना चाहिए। मैं डायरेक्टली आपको बता दूं कि लिखो बेटा, या फिर देखो कि ये जो है आपका पावो क्रिस्टेटस जो है किसका जो है नाम है, या कॉमनली नाम जो है वो किसका है। तो आपको पहले पता होना चाहिए कि ये बायोलॉजिकल नेम जो होते हैं वो क्या होते हैं, या फिर साइंटिफिक नेम क्या होते हैं, इन चीजों का आपको पता होना चाहिए। चलिएगा फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है Pavo cristatus, Pavo cristatus is commonly known as the, यानी कि इसने साइंटिफिक नेम ही पूछा है कि ये किसका साइंटिफिक नेम है। तो आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं, हमारा राष्ट्रीय पक्षी जो है, नेशनल जो बर्ड है, उसका नाम जो है आपका पावो क्रिस्टेटस है। क्या नाम बचा, पावो क्रिस्टेटस है। तो आपको याद रखना ये पावो क्रिस्टेटस किसका है, तो पावो ये देखो पाओ और पीकॉक, पाओ और पीकॉक, थोड़ा सेम सेम नाम मिलता मिलता है, तो आप इन हिंट्स के थ्रू इन नाम को याद कर सकते हो। जैसे ह्यूमन का होमोसेपियंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ज्यादा समय नहीं लगाएंगे, जल्दी जल्दी करते हुए अपन चलेंगे। The genus name of dash is Cucurbita. Cucurbita किसका जीनस नाम है, यानी कि जीनस मतलब पहला फर्स्ट लेटर जो है कुकुरबिटा किस में आता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, कुकुरबिटा जो होता है, कुकुरबिटा जिसको अपन बोलते हैं, ये कद्दू का है, यानी कि पंपकिन का जो है जीनस का नाम है। तो आपसे क्वेश्चन पूछे कि पंपकिन का रासायनिक या सॉरी साइंटिफिक नेम क्या है, तो आपको आंसर देना है कुकुरबिटा। क्या नाम है? कुकुरबिटा। नेक्स्ट पर चलते हैं, इसमें ज्यादा कुछ एक्सप्लेन करने का है नहीं, जहां पर जो एक्सप्लेन करना था मैं फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बता चुका हूं साइंटिफिक नेम क्या होते हैं, कैसे होते हैं। देखिए उसके बाद है मूसा पाराडिसिया का, मूसा पाराडिसिया का is commonly known as Musa. Musa देखिए इसको आप याद कैसे करोगे, मूसा, मूसा जो है, मूसा जो होता है वो केले की तरह होता है, केले जैसा होता है, ठीक है। मूसा जो है आपका केले की तरह होता है, बनाना की तरह होता है। तो मूसा जो है आपका वो बनाना है। मूसा क्या है? बनाना है। आपको याद करना है, किसी भी प्रकार से आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट पर चलते हैं अपन। नेक्स्ट हमारा जो है what is the scientific name of the land on which crops are grown, जहां पर फसलें उगाई जाती हैं उसको हम क्या कहते हैं। देखिएगा, चलिएगा मैं आपको एक बात बताता हूं, कभी भी क्वेश्चन जब आप करो तो ऑप्शंस को नेग्लेक्ट किया करो। ऐसे क्वेश्चंस जब आते हैं उनमें तो आप ऑप्शन नेग्लेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि आपको साइंटिफिक नेम याद होने चाहिए। तो मैं तो आपको यही कहूंगा कि कुछ साइंटिफिक आप याद करो नेम, और वैसे जो है ये तो आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके, आप कौन से साइंटिफिक नेम जो है वो याद करके जाते हो और कौन से एग्जाम में आते हैं। लाखों एनिमल्स हैं इस धरती पे, पता नहीं किस एनिमल का जो है साइंटिफिक नाम पूछ लिया जाए, तो ये तो आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ऐसे क्वेश्चन हम ऑप्शन नेगलेक्टिंग से कर सकते हैं, जैसे कि इसने पूछा है फसलें उगाई जहां पर जाती हैं उसको क्या कहते हैं। भाई फर्टी, फर्टी, फर्टाइल जो लैंड होती है वो कौन सी है, मतलब वो जमीन जिसमें फर्टिलाइजर होते हैं यानी कि उपज होती है उसको अपन बोलते हैं उपजाऊ जमीन बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? उपजाऊ भूमि बोलते हैं, नाम से स्पष्ट है। लेकिन जरूरी तो नहीं कि उपजाऊ भूमि पे ही फसलें उगाई जाती हैं। चलिए गए ये इसको छोड़ देते हैं। उसके बाद, उसके बाद प्रोडक्टिव लैंड, प्रोडक्टिव का मतलब जहां पर प्रोडक्शन होता है उसको प्रोडक्टिव लैंड बोलते हैं। उसके बाद भी जो आपकी होती है जुताई वाली, मतलब जहां पर जुताई हो सकती है, हल चल सकते हैं, उसको बोलते हैं। और लास्ट जो है उसका नाम है एरेबल लैंड। एरेबल मतलब कृषि की भूमि, कृषि योग्य भूमि जहां पर खेती की जा सकती है, फसल उगाई जा सकती है, उस लैंड को अपन क्या कहते हैं? एरेबल लैंड बोलते हैं। तो आपको जो है ऐसे इस क्वेश्चन को करना, कर लेना है, आपको फर्टाइल लैंड नहीं करनी है। तो arable land is the right answer of this question.
In India Ficus religiosa, Ficus religiosa is commonly known as. तो आपसे क्वेश्चन पूछा है कि फाइकस रिलीजियोसा जो है किसका साइंटिफिक नेम है, तो आपको ये पता होना चाहिए जो हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है। देखिए ये जितने भी साइंटिफिक नेम पूछे गए हैं इनके पीछे एक पैटर्न मिलेगा, ठीक है। पैटर्न क्या मिलेगा, या तो राष्ट्रीय पक्षी मिलेगा, या राष्ट्रीय पशु मिलेगा, या राष्ट्रीय पेड़ मिलेगा, आपका वृक्ष मिलेगा, यानी कि इनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपका फाइकस रिलीजियोसा, तो फाइकस, फाइकस किसमें है, फाइकस आपके पीपल में है। पीपल का पेड़ जो है जिसको हम पूजनीय पेड़ में गिनती करते हैं, यानी कि धार्मिक इसके साथ हमारी आस्था जुड़ी हुई है, तो इसको जो है अपन क्या बोलते हैं, फाइकस। क्या बोलते हैं, फाइकस, ठीक है भाई। तो फाई और कस जो होता है वो किसमें निकलता है, आपके पीपल में निकलता है। तो आपको याद रखना है फाइकस जो है राइट आंसर जो होगा इसी का होगा। द टर्म अरीबाड़ा, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, Arribada is associated with which of the following. Arribada किससे संबंधित है, देखिए मैं बता देता हूं अरीबाड़ा क्या होते हैं। देखिए कछुए जो होते हैं, कछुए जिनको अपन जो है टर्टल आप कह सकते हो, टर्टल जो होते हैं वो समुद्र से निकलकर तट पर यानी कि जमीन पर आकर, अभी समुद्र में तो अंडे दे नहीं सकते, तो वो जब रिप्रोड्यूस करते हैं यानी अंडे देते हैं तो समुद्र से निकलकर जमीन पर आ जाते हैं और जमीन पर आकर एक जगह बनाते हैं जहां पर वो अंडे देते हैं, या फिर आप ये कह सकते हो घोंसला बनाते हैं, घोंसला तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ एक जगह बनाते हैं जहां पर वो अंडे देते हैं, ठीक है। तो टर्टल समुद्र से निकलकर जिस जगह पर अंडे देते हैं उस जगह को अपन क्या बोलते हैं, उस जगह को जो है आरेबाड़ा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आरेबाड़ा बोलते हैं। तो आरेबाड़ा का संबंध किससे है, तो मैं बता देता हूं, ये जो है समुद्री टर्टल जो होते हैं जिनको अपन ओलिव रिडले टर्टल बोलते हैं, ओलिव रिडले टर्टल का संबंध ही जो है किससे है भी आपके अरीबाड़ा से है। तो अरीबाड़ा क्या होती है, वो जगह जहां पर टर्टल जो है आपके कछुए जो हैं क्या देते हैं, अंडे देते हैं समुद्र से बाहर निकलकर, ठीक है भाई। जहां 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 टर्टल टर्टल समुद्र से बाहर आकर से बाहर आकर अंडे देते हैं, अंडे देते हैं, उस जगह को क्या कहते हैं, उस जगह को, उस जगह को अरीबाड़ा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अरीबाड़ा बोलते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है व्हाट इज अरीबाड़ा, ठीक है भाई। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट अभी Passer domesticus, Passer domesticus is commonly known as, यानी कि आपका जो पासेर डोमेस्टिकस है ये किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना है पासेर जो है, पासेर, पासेर से याद रखना है आपके स्पैरो। क्या है, स्पैरो। आपको स्पैरो को अगर गोरिया को पकड़ना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पासर करना पड़ेगा, पासोर करना पड़ेगा। तो आपका राइट आंसर जो होगा क्या होगा, आपका गोरैया होगा। क्या होगा, गोरैया होगा। ये आपको डायरेक्ट आपको फैक्ट के रूप में याद करने पड़ेंगे, कुछ इसमें समझाने का है नहीं। चलिएगा नेक्स्ट भी कैनिस लुपस, Canis, Canis lupus is commonly known as, तो कैनिस लुपस जो है किसका नाम है? तो देखिएगा ये जो है आपका, आपका ग्रे वोल्फ जो होता है इसका रासायनिक नाम होता है, क्योंकि देखिए गाय जो होती है बोस टोरस होता है इसका नाम, गाय का नाम बोस टोरस होता है, बकरी का नाम कैप्रा हेरिकस होता है, और जो आपका, अ, हेन होती है वो गे-, गैरन डोमेस्टिकस होती है, गे-, गैरन डोमेस्टिकस होती है। ये आपको नाम याद करने पड़ेंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं कि भाई ये लो, ये, ये इस इसके लिख लो, तो आपको कुछ मतलब फायदा नहीं है उससे, क्योंकि इनको याद करना पड़ेगा, पता नहीं किस मतलब एनिमल का नाम जो है आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम के अंदर, तो इसको मैं नहीं करवा सकता, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं बता सकते हम। हाँ, अगला जो हमारे टॉपिक्स आएंगे उनमें एक्सप्लेनेशन हम कर सकते हैं, ठीक है। तो हाँ, ये मैं लिखवा सकता हूँ, गाय को जो है हम बोस टोरस बोल सकते हैं, बोस टोरस बोलते हैं, ये कई दफ़ा जो है एग्जाम में आता है। बकरी की को जो है कैपरा, कैपरा हेरिकस बोलते हैं, कैपरा हेरिकस बोलते हैं, ये आप याद रखना। एक मेंढक को याद रखना, फ्रॉग को, मेंढक को, मेंढक को ये एग्जाम में जरूर आता है, राना टिग्रीना बोलते हैं, राना टिग्रीना जो है इसका नाम है। तो ये आपको दो तीन नाम जो है साइंटिफिक याद रखने हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं भाई, वही आ गया Capra aegagrus hircus, Capra aegagrus hircus is commonly known as, तो कैप्रा हिरकस जो है वो किसका नाम है? तो आपकी बकरी का नाम जो है कैप्रा हिरकस है, कैप्रा हिरकस है। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आपका mega, mega पटेरा, mega पटेरा नोआ एंग्लिया, मेगा पटेरा नोआ Anglia is commonly known as, तो आपका मेगा, मेग, मेगा पटेरा, आपको याद रखना मेगा पटेरा, क्या पटेरा? मेगा पटेरा जो है वो आपकी कुंबलवाड़ी व्हेल जो होती है, हम्प बैक व्हेल जो होती है, इसका जो है साइंटिफिक नेम है। तो कुंबलवाड़ी व्हेल जो होती है उसका साइंटिफिक नेम मेगा, मेगा पटेरा है, मेगा पटेरा नोआ एंग्लिंगा, ठीक है भाई, आपको याद रखना नोआ एंग्लिया, नोआ एंग्लिया, ठीक है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Mel, Malus pumila, Malus pumila is the botanical name of which tree, तो किस ट्री का जो बॉटनिकल नाम जो है वो मेलस प्यूमिला है। तो मेलस जो है वो सेब के ऊपर है, मेलस किसके ऊपर है? मेल आपके सेब के ऊपर है। Malus pumila is scientific name of apple, apple का जो है साइंटिफिक नेम है। नेक्स्ट अभी सिट्रुलस लेनाटस, सिट्रुलस लेनाटस किसका जो है बॉटनिकल नेम है, यही क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपका सिट्रुलस याद रखना, सिट्रुलस जो है आपका लेनाटस जो है वो आपका वाटर लेमन है, क्या है? वाटर लेमन है। Citrullus, citrullus lanatus, citrullus lanatus तरबूज का जो है आपका बॉटनिकल नेम है। नेक्स्ट पर चलते हैं, बोस म्यूटस, देखिए याद रखना बोस म्यूटस कहा है, बोस टोरस नहीं कहा है। बोस टोरस कहता तो गाय का होता, लेकिन इसने क्या कहा है, इसने कहा है बोस म्यूटस। बोस म्यूटस जो है वो आपका जो है वाइल्ड याक जो होती है, जंगली जो याक होती है, उसका जो है साइंटिफिक नेम है। ठीक है अभी चलिएगा, तो ये साइंटिफिक नेम है, इनके लिए कोई ट्रिक कोई भी आप कुछ भी यूज कर सकते हो। फर्स्ट टॉपिक है आपका, इसमें आपको ये करने ही पड़ेंगे, जैसे आप रटना चाहो वैसे आप रट सकते हो। नेक्स्ट पर चलते हैं, अपना नेक्स्ट जो टॉपिक है वो अच्छा टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन करेंगे न्यूट्रिशन से। न्यूट्रिशन से क्वेश्चन है, यहाँ से मैं एक्सप्लेन करता हुआ आपको चलूंगा, उसमें कोई एक्सप्लेनेशन हम कर नहीं सकते थे, डायरेक्ट साइंटिफिक नेम है, याद आपको करने पड़ेंगे। The vitamin is found in liver, पहला क्वेश्चन, वो विटामिन जो लीवर में पाई जाती है, मिल्क, एग्स एंड फिश, इन सभी चीजों में पाई जाती है। Helps to formation of RBC, यानी आरबीसी का निर्माण करती है, और उसकी कमी से deficiency of this vitamin causes anaemia, उसकी कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। Which vitamin is being referred in the above statement, यानी कि इतने सारे काम किस विटामिन के हैं। देखिएगा स्टार्ट करते हैं विटामिन से। क्वेश्चन पूछा गया विटामिन से, मैं आपको बता देता हूं विटामिन हम सभी को पता है विटामिन जो होती हैं वो अमीन, जो अमाइन ग्रुप के सदस्य होते हैं, अमाइन ग्रुप का सदस्य होते हैं, जिनका कार्य जो होता है क्या होता है, प्रिवेंट्स फ्रॉम द डिजीज होता है, प्रिवेंट्स फ्रॉम डिजीज होता है, यानी कि शरीर को रोगों से बचाना काम किसका है, रोगों से बचाना काम किसका है, बचाना आपके विटामिन्स का काम है, लड़ना काम विटामिन का नहीं है। फाइट्स फ्रॉम डिजीज काम है डब्ल्यूबीसी का, व्हाइट ब्लड कार्पल सेल्स का, बट रोगों से बचाना काम किसका है, वो आपके विटामिन का काम है। विटामिन मेनली दो प्रकार की होती हैं, कई दफा बच्चे जो हैं इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं, विटामिन कितने प्रकार की होती है और क्वेश्चन का आंसर कर देते हैं छह प्रकार की, A B C D E F. नहीं, विटामिन केवल दो प्रकार की होती हैं, एक होती है फैट सोल्यूबल, यानी कि वो विटामिन जिनको काम करने के लिए फैट की जरूरत है, यानी कि वसा की जरूरत है, उनको बोलते हैं फैट सोल्यूबल। और एक होती है वाटर सोल्यूबल, यानी कि जिनको काम करने के लिए किसकी जरूरत है, पानी की जरूरत है, उसको बोलते हैं वाटर सोल्यूबल। फैट में यानी कि घी में कीड़ा है, घी में क्या है, कीड़ा, के के ई डी ए, ठीक है, ये जो है आपकी फैट सोल्यूबल है। और वाटर सोल्यूबल जो बच गई आपकी बी एंड सी जो है आपकी वाटर सोल्यूबल है। हम सभी को पता है विटामिन कौन कौन सी होती है हमारे पास, ए बी सी डी ई और के, ये जो है छह। कुल कितनी विटामिन होती हैं तो छह, बट कितने प्रकार की विटामिन होती हैं, टाइप से अगर क्वेश्चन आपसे पूछे, टाइप्स ऑफ विटामिन से अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो आपको कितने आंसर करना है, इसके केवल दो टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं, दो, फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल। उसके बाद मैं बात करता हूं, देखिए विटामिन जो होते हैं रोगों से बचाते हैं और इनकी कमी से क्या हो जाएंगे, फिर कमी से क्या हो जाएंगे, कमी से रोग हो जाएंगे, पर्टिकुलर विटामिन की कमी से पर्टिकुलर रोग हो जाएंगे। चलिएगा, सबसे पहले इनका नाम A B C D E F ये नहीं है, इनका नाम जो है वो अलग है। जैसे विटामिन ए का नाम रेटिनोल है, बी का नाम थाइमिन है, सी का नाम एस्कॉर्बिक एसिड है, डी का नाम कैल्सीफेरोल है, ई का नाम जो है आपका टोकोफेरोल है, के का नाम फिलोक्विनोन है। यानी कि हर विटामिन का केमिकल नेम अलग अलग है। उसकी मैं ट्रिक बता दूंगा, आपको कभी भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसकी ट्रिक एक ही है, रथ एक टॉफी, बस ये लिख लेना और कभी भी केमिकल नेम नहीं भूलोगे आप। क्यों? क्योंकि ऑप्शन में ऑप्शन तो मिलेंगे ही, ऑप्शन तो मिलेंगे ना। ऑप्शन ए, विटामिन ए पहले नंबर पे है तो रे से स्टार्ट होगी, बी दूसरे नंबर पे है तो थे से स्टार्ट होगी, ए का रेटिनोल, बी का थाइमिन, सी के से स्टार्ट होगी यानी कि ए है एस्कॉर्बिक एसिड, डी के से स्टार्ट होगी यानी कि calciferol, A B C D E, E to से स्टार्ट होगी यानी कि टोकोफेरोल, सी के से स्टार्ट होगी यानी कि फिलोक्विनोन। तो ये बात आपको याद रखना है, रत एक टॉफी, खेल खत्म, खेल खत्म। अब देखो इधर क्वेश्चंस पर आते हैं। वो विटामिन जो एनीमिया रोग का कारण बनती है, एनीमिया होता है बच्चा रक्त की कमी हो जाना, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाना, आरबीसी की कमी हो जाना, और ये सभी विटामिन जो होती है वो आपकी कौन सी होती है, विटामिन बी ट्वेल्व जो होती है वो होती है। बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम जो होता है वो साइनोकोबालामिन होता है। इसका नाम क्या होता है, साइनोकोबालामिन नाम है इसका। साइनोकोबालामिन जो होता है ये बी ट्वेल्व होती है, और इसकी कमी से, इसकी कमी से कौन सा रोग हो जाता है, एनीमिया रोग हो जाता है। और ये किस किस में पाई जाती है देख लेना, लीवर में पाई जाती है, इसमें पाई जाती है, और किसकी फॉर्मेशन करने में सहायता करती है, आरबीसी की फॉर्मेशन करती है। देखिएगा मैं एक शॉर्ट में आपको एक स्टोरी सुनाता हूं, एक बात बताता हूं। अभी हमारे ब्लड की फॉर्मेशन कैसी है, ब्लड जो होता है, रक्त जो होता है, ब्लड का निर्माण आरबीसी से होता है, आरबीसी का निर्माण हीमोग्लोबिन से होता है, और हीमोग्लोबिन जो है वो आयरन और बी बारह से बनी होती है। हीमोग्लोबिन किससे बना होता है, एन से बना होता है। मतलब एक ही पेड़ की जड़ है सारे के सारी, और इन सब की कमी से एक ही रोग होता है, इन सब की कमी से एक ही रोग होता है जिसका नाम है एनीमिया। बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर जी एनीमिया कभी तो रक्त की कमी से दे देता है, कभी आरबीसी की कमी से दे देता है, कभी हीमोग्लोबिन की कमी से दे देता है, फंडा क्या है, आयरन की कमी से भी एनीमिया होता है। तो मैंने कहा ना इन सब की कमी से एक ही रोग होता है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम एनीमिया है। तो बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया होता है। अगर बात करें विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, तो आपको बताना है ब्लड क्लोटिंग नहीं होगा, रक्त का थक्का नहीं जमेगा, यानी कि अगर आपको कट लग गया कहीं पर तो वो ब्लड रुकेगा नहीं, ये काम नहीं होगा। तो ब्लड क्लोटिंग में कौन सहायता करता है, विटामिन के। विटामिन सी, सी की कमी से स्कर्वी, कौन सा स्कर्वी जो होता है वो विटामिन सी की कमी से होगा। विटामिन ए आंखों से संबंधित विटामिन है, तो इसकी कमी से कौन सा रोग होगा, नाइट ब्लाइंडनेस होगा। नाइट ब्लाइंडनेस जो होगा वो इसकी कमी से होगा। I hope ये चीजें आप समझ रहे होंगे किसकी कमी से कौन सा रोग होता है। और भी कोई विटामिन बचती हैं तो मैं बता देता हूँ। विटामिन ई जो होती है, विटामिन ई, ई, ई की कमी से जो है अनफर्टिलिटी होती है, यानी कि बांझपन, बच्चा ना पैदा करने की जो क्षमता होती है वो हो जाती है अनफर्टिलिटी, फर्टिलिटी हो जाती है, ठीक है। अगर विटामिन बी की बात करूं तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी हो जाता है, बेरी बेरी यानी कि बेर जैसा हो जाना, यानी कि बहुत कमजोर हो जाना, ये रोग हो जाता है। तो I hope vitamin से रिलेटेड आपको बहुत ज्यादा फैक्ट पता चल गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, starch is found in breads, cereals and pasta are made up of long chain of, यानी कि ब्रेड, अनाज और पास्ता में पाए जाने वाले स्टार्च डैश की लंबी श्रृंखला से बने होते हैं। देखिएगा मैं आपको बता देता हूं, जितने भी आपके ये ब्रेड वगैरह बनी होती है, गेहूं आटा वगैरह होता है, इन सब में ग्लूकोज की चैन होती है। कौन होता है सबसे ज्यादा? ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज होता है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ग्लूकोज होगा। देखिएगा कुछ फैक्ट्स ग्लूकोज से मैं नोट करवा देता हूं आपको। ग्लूकोज जो होता है, ग्लूकोज का फार्मूला जो होता है C six H twelve O six होता है। ग्लूकोज को जो है हम, ग्लूकोज को जो है हम कॉर्न शुगर के नाम से जानते हैं, कॉर्न शुगर के नाम से जानते हैं। ग्लूकोज जो है इंस्टेंट एनर्जी देती है, इंस्टेंट एनर्जी यानी कि तत्काल एनर्जी देने वाली कौन होती है? ग्लूकोज ही होती है। ब्लड में कौन सी शुगर पाई जाती है? तो ब्लड शुगर भी आपकी कौन है? आपकी ग्लूकोज ही है, जिसकी वजह से, इसी की वजह से जो है आपको शुगर यानी कि डायबिटीज रोग होता है। तो ब्लड शुगर भी कौन सी है आपकी? ग्लूकोज ही होती है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। शरीर में एनर्जी का निर्माण भी कौन करती है? एनर्जी कौन बनाती है शरीर में? एनर्जी बनाने का काम भी किसका है? तो वो भी जो है आपके ग्लूकोज का है, ये बात याद रखना। शरीर में सबसे ज्यादा कौन पाई जाती है? शरीर में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट भी कौन सी है? तो वो भी आपकी जो है कौन है भी, वो भी आपकी जो है ग्लूकोज है। अगर आपसे पूछे ब्लड में कौन सी कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, ब्लड में कौन सी कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, तो भी आपकी ग्लूकोज है। क्लियर भी? चलिएगा उसके बाद मैं बात करूं माल्टोज की। माल्टोज से नोट करना पॉइंट, माल्टोज जो होता है माल्टोज ये किस में पाया जाता है? तो इसको बादामी शुगर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बादामी शुगर। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बादामी शुगर किसे कहते हैं, तो बादामी शुगर जो है इसी को कहते हैं। सेलुलोज तो किस में पाया जाता है? सेलुलोज तो आपके प्लांट में, पौधों में कौन पाया जाता है? सेलुलोज पाया जाता है। धरती पर सबसे ज्यादा पाया जाने वाला, सबसे ज्यादा पाया जाने वाला कौन है? ये आपका सेलुलोज है। शरीर में सबसे ज्यादा ग्लूकोज, शरीर में सबसे ज्यादा ग्लूकोज, शरीर में सबसे ज्यादा ग्लूकोज, बट अगर बात करूं सर धरती पर तो ये कौन पाया जाता है? सेलुलोज, क्योंकि प्लांट में सेलुलोज होता है। कागज भी किससे बनता है? कागज का निर्माण भी आपके सेलुलोज से ही होता है। किससे होता है? सेलुलोज से ही होता है। I hope ये चीजें आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं।
Which of the following can be used as an instant energy booster? Instant energy कौन देता है, मैं आपको ये बता देता हूं। इंस्टेंट एनर्जी देने का काम जो है आपके कार्बोहाइड्रेट का है। जो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं, कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं सर जी, मैं बता देता हूं। कार्बन प्लस में हाइड्रेट, हाइड्रेट का मतलब एच टू ओ पानी, यानी कि जो वो चीज जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनी है, एक रेशियो दो रेशियो एक से मिलकर बनी है, उसको अपन कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। यानी कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनने वाली चीज को कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि कार्बोहाइड्रेट में रेशियो क्या होता है, तो एक रेशियो दो रेशियो एक। For example, for example glucose ले लो। ग्लूकोज एक कार्बोहाइड्रेट है जिसका formula C six H twelve O six है। आप देख सकते हो रेशियो यही मिलेगा, एक छः, एक रेशियो दो रेशियो एक ही मिलेगा, छः बारह छः। ठीक है भाई, तो जिसका रेशियो ये होगा वही कार्बोहाइड्रेट होगी। या फिर मैं क्या कह सकता हूं, जिसके आगे देखिए ये पहले अब तो नहीं आएगा, पहले पूछता था जिसके आगे ओ, कौन सा कार्बोहाइड्रेट है, तो जिसके आगे ओज लिखा हुआ मिले ना, वो सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट होते हैं। अब ये क्वेश्चन नहीं आते। कार्बोहाइड्रेट का काम जो होता है वो होता है इंस्टेंट एनर्जी देना, इंस्टेंट एनर्जी देना। आप एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट खाओगे तो 4.3 कैलोरी आपको एनर्जी मिल जाएगी। ये कार्बोहाइड्रेट की पावर होती है। एक ग्राम खाने पर आपको कितनी एनर्जी मिल जाएगी? 4.3 कैलोरी एनर्जी मिल जाएगी। ये आपकी कार्बोहाइड्रेट की क्वालिटी होती है। कार्बोहाइड्रेट वैसे होती क्या है? कार्बोहाइड्रेट को अपन सैकेरीन बोलते हैं, सैकेराइड बोलते हैं, और सैकेराइड जो होता है वो शुगर होता है। यानी कि किसी भी चीज़ में मीठे की वैल्यू जो होती है, मीठे की वैल्यू जो होती है वो कार्बोहाइड्रेट कहलाती है। यानी कि अगर आप एक रसगुल्ला खा लेते हो तो आपको बहुत जल्दी इंस्टेंट एनर्जी मिल जाएगी। वैसे कार्बोहाइड्रेट आलू, चावल, केला, इन सभी में भी कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, गेहूं वगैरह सब में कार्बोहाइड्रेट ही पाई जाती है। तो इसमें देखो नींबू के अंदर विटामिन सी पाई जाती है, विटामिन सी पाई जाती है, तो ये तो है नहीं, ये तो है नहीं, धनिया में भी नहीं हो गया और लहसुन में भी नहीं होगा। तो आपका केला जो है, बनाना जो है, इंस्टेंट एनर्जी दे देगा। इंस्टेंट एनर्जी कौन कौन देगा? केला देगा, चावल देगा, आलू देगा, गेहूं देगा, और आप कोई भी स्वीट चीज खा लोगे वो सबसे जल्दी एनर्जी दे देगी, वो सबसे जल्दी एनर्जी दे देगी। तो इंस्टेंट एनर्जी से मे भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट आपके लिए क्वेश्चन है, which of the following pairs type of nutrient है, और न्यूट्रिएंट की टाइप बात कर रहा है, इज करेक्ट, कौन सा करेक्ट है? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूं, देखिए जो चीज हम खाते हैं ना उनको अपन बोलते हैं न्यूट्रिएंट्स, भी पौष्टिक तत्व मेनली। क्या बोलते हैं? पौष्टिक तत्व। वास्तव में हमारा शरीर इन्हीं के माध्यम से चलता है, पौष्टिक तत्व ही हमें चलाते हैं। न्यूट्रिएंट्स दो टाइप के होते हैं, कुछ होते हैं माइक्रो और कुछ होते हैं मैक्रो।
मैक्रो का मतलब मेन न्यूट्रिएंट्स, मुख्य, और माइक्रो का मतलब सेकेंडरी, सेकेंडरी, सेकेंडरी का यानी सहायक। मुख्य की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, सेकेंडरी की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं होती है। अगर मैं बात करूं मुख्य की, अगर मैं बात करूं मुख्य की, तो मुख्य न्यूट्रिएंट्स तीन ही होते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स तीन ही होते हैं। कौन कौन से होते हैं? फैट, कार्बोहाइड्रेट और आपका प्रोटीन। आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछे मुख्य न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से होते हैं, तो आपको आंसर तीन ही करना है। कौन कौन सा करना है? फैट, कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन। क्यों है ये मुख्य? क्योंकि ये एनर्जी देते हैं। ये तीनों के तीनों क्या देते हैं? ये तीनों के तीनों एनर्जी देते हैं, इसलिए मुख्य कहलाते हैं। उसके बाद आते हैं माइक्रो। माइक्रो मतलब जो भी बच गए, जितने भी बच गए वो सारे माइक्रो हैं। माइक्रो में फॉर एग्जांपल सर जी, जैसे कि आपका वाटर है, जैसे कि आपके विटामिन है, जैसे कि आपके जितने भी मिनरल्स हैं, मिनरल्स बोले तो जितना भी चाहे आयरन है, जिंक है, मैग्नीशियम है, और भी जितने भी आयरन है, एन ए है, जो भी आयरन है, जो भी मतलब मिनरल है, वो सारे के सारे आपके माइक्रो में आते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स आयरन है नहीं है भाई, मैक्रो थोड़ी ना है, ये तो माइक्रो है, आयरन तो कम जरूरत है हमें, ठीक है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कैल्शियम, ये बिल्कुल ठीक है, कैल्शियम एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, ये ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो दो होगा, ओनली दो इज द राइट आंसर, ठीक है। तो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को आपको पता चल गया होगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which level of food chain includes Typha, Typha vulgaris, Sagittaria, Hydrilla, uh, Ruppia, Chara occurring in concentric layers from the periphery to the deep regions, यानी कि परिधि से गहरे क्षेत्र तक संकीर्ण परतों में पाए जाने वाला टाइफा बुलरिस, सैगिटारिया, हाइड्रिला, रूपिया, कारा। देखिए मैं आपको बता देता हूं, कारा, कारा एक एल्गी है, रूपिया, हाइड्रिला, सैगा, ये सारे के सारे एल्गी हैं, यानी कि ये सारे के सारे जो हैं ये क्या हैं, ये सारे के सारे आपके एल्गी हैं। और एल्गी जो होते हैं वो पौधे होते हैं। एल्गी क्या होते हैं? पौधे होते हैं। मैं फिर बताता हूं, एल्गी क्या होते हैं? पौधे होते हैं। और सभी के सभी पौधे जो होते हैं, सभी के सभी पौधे जो होते हैं वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस का मतलब प्रकाश संश्लेषण करते हैं, या फिर आप समझ सकते हो कि ये जो हैं अपना भोजन खुद तैयार करती हैं, अपना भोजन खुद तैयार करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। कौन भाई? आपके एल्गी। दोबारा बता रहा हूं, ये सारे के सारे एल्गी हैं, एल्गी पौधे होते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना भोजन खुद तैयार करते हैं और जो भोजन खुद तैयार करते हैं उनको अपन प्रोड्यूसर कहते हैं। इकोसिस्टम में उनको हम प्रोड्यूसर बोलते हैं। प्रोड्यूसर का मतलब जो उत्पादन करते हैं उनको हम प्रोड्यूसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रोड्यूसर। देखिए इकोसिस्टम में दो चीजें होती हैं। जो इकोसिस्टम का मतलब क्या होता है, इस धरती पर जितने भी जीव रह रहे हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं और एक चेन बनाते हैं, फूड चेन जिसको बोलते हैं, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। जैसे कि मैं कहता हूं, जैसे कि यहां से सन से स्टार्ट होता है, सूर्य से, सूर्य से एनर्जी लेता है कौन भी, आपके प्लांट, डायरेक्ट सूर्य से एनर्जी लेते हैं और ऑटोट्रोफिक्स होती हैं। अब प्लांट्स को खा लेती है, मान के चलो बकरी, बकरी को मान के चलो खा लेता है लोमड़ी, लोमड़ी को खा लेता है शेर जी। ये आपकी फूड चेन होगी, ऐसे चलता है, सब एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है, इसको बोलते हैं इकोसिस्टम। अब देखिए सन प्लांट क्या है, प्लांट खुद अपना भोजन प्रिपेयर करते हैं, तो ये जो है प्रोड्यूसर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर कहलाते हैं। और ये तीनों के तीनों जो हैं ये कंज्यूमर कहलाते हैं, कंज्यूमर यानी कि उपभोक्ता कहलाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। जो डायरेक्ट प्लांट को खाते हैं यानी कि जो शाकाहारी होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं, उनको अपन प्राइमरी, प्राइमरी, प्राइमरी कंज्यूमर बोलते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता किन्हें बोलते हैं? जो आपके, जो आपके हर्बीवोरस होते हैं, हर्बीवोरस यानी कि जो प्लांट्स को खाते हैं उनको प्राइमरी कंज्यूमर बोलते हैं। उसके बाद जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाते हैं उनको सेकेंडरी कंज्यूमर बोलते हैं, और जो सेकेंडरी को खाते हैं उनको टर्सरी कंज्यूमर बोलते हैं। इस प्रकार जो है फूड चेन बनी होती है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि बुलरुस सिगिटारिया, हाइड्रिला, रूपिया और चारा, ये जो हैं सारे के सारे एल्गी हैं, ये सारी की सारी, और एल्गी पौधे होते हैं, तो ये आपके प्रोड्यूसर होंगे। क्या होंगे भाई? प्रोड्यूसर होंगे। तो आपसे ट्रॉपिक लेवल पूछ सकता है कि कौन सा लेवल कौन सा है, तो ट्रॉपिक लेवल में ये लेवल आता है कि पहले प्रोड्यूसर होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं, सेकेंडरी होते हैं और टर्सरी होते हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट आपका which of the following is not a function of calcium in our body. Calcium का क्या फंक्शन नहीं है? मैं आप सबसे पहले तो आपको ये बता देता हूं, कैल्शियम जो होती है शरीर में बोन का निर्माण करती है, हड्डियों का निर्माण करती है, हड्डियों का निर्माण करती है। कैल्शियम हमारी बॉडी में कहां से प्राप्त होती है? सनलाइट से प्राप्त होती है, या फिर मैं कह सकता हूं विटामिन डी से हमें से कैल्शियम मिलती है। कौन भी? कैल्शियम, ठीक है। कैल्शियम के बारे में देखते हैं, चलिएगा। सबसे पहले it plays an important role in blood clotting. बिल्कुल भी ब्लड क्लोटिंग मतलब रक्त का थक्का जमाना। मान के चलो ये कट लग गया और कट लगने के बाद ब्लड अपने आप थोड़ी देर बाद जम जाता है, उसको बोलते हैं ब्लड क्लोटिंग। तो कैल्शियम वह तत्व है जो ब्लड क्लोटिंग में सहायता करता है। ब्लड क्लोटिंग में बहुत से प्रोटीन, बहुत से विटामिन जो है सहायता करते हैं। क्या क्या सहायता करता है ब्लड क्लोटिंग में? कैल्शियम, ब्लड के अंदर मौजूद प्लेटलेट्स, ठीक है, उसके अलावा प्रोटीन भी होते हैं, प्रोटीन फाइब्रिनोजिन, फाइब्रिनोजीन वगैरह, फाइब्रिनोजीन वगैरह प्रोटीन और थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन, ये प्रोटीन सहायता करते हैं। विटामिन के, ये सभी चीजें मिलकर, ये सभी चीजें मिलकर रक्त को जमाती हैं, रक्त को थक्का बनाती हैं, जमाती हैं। It helps in digestive system. नहीं भाई, डाइजेशन का काम केवल एक ही चीज का है और वो है भाई आपके एंजाइम। डाइजेशन का काम कौन करते हैं? एंजाइम करते हैं। तो इसलिए ये बात याद रखना, ये ही गलत होगा। नोट ही पूछा ना, नॉट ट्रू, तो यही गलत होगा। उसके बाद it is essential to associated with healthy bones and teeth. बिल्कुल भाई, हेल्दी बोन एंड टीथ को बनाती हैं, ठीक है। It's helps muscles to contract, मांसपेशियों को सिकोड़ने में मदद करती है भी, ठीक है। तो आप है ना कैल्शियम के रोल भी याद करना, कैल्शियम के कितने काम है। पहला काम ब्लड क्लोटिंग करना, दूसरा काम मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना, तीसरा काम बोन और टीथ का निर्माण करवाना, ये काम जो है इनके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Nuts, vegetable, vegetable oil and fish are rich sources of. देखिए इनमें क्या चीज सबसे ज्यादा पाई जाती है? विटामिन नहीं पाई जाती इनमें, खनिज तत्व भी इतने ज्यादा नहीं पाए जाते, कार्बोहाइड्रेट तो आप सोच ही सकते हो, आलू, आलू वगैरह इनमें पाए जाते हैं तो कार्बोहाइड्रेट नहीं होंगे। देखिए एक सब्सटेंस होता है जिसका नाम होता है ओमेगा थ्री। क्या होता है? ओमेगा थ्री। आपको याद रखना है, नट्स में और आपकी वेजिटेबल्स ऑयल में और फिश के अंदर सबसे ज्यादा ओमेगा थ्री पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सबसे ज्यादा ओमेगा थ्री होता है। मेनली स्किन को प्रिजर्व, स्किन को अच्छा करने के लिए जो है ओमेगा थ्री जो है यूज किया जाता है। तो ओमेगा थ्री एक आप ये मान सकते हो प्रोडक्ट है, खनिज है जो आपकी बॉडी के लिए एसेंशियल है। ये हमें यहाँ, यहाँ से मिलता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following pair of the mineral need is correct. कौन से की नीड जो है वो करेक्ट है? सबसे पहला देखिए आयरन फॉर्मेशन ऑफ हीमोग्लोबिन, बिल्कुल ठीक है जी। आयरन हीमोग्लोबिन का निर्माण करता है, बिल्कुल करता है अभी। आयरन और हीमोग्लोबिन की कमी से एनीमिया हो जाता है, सभी को पता है। Sodium proper functioning of thyroid gland, gland होती है थायराइड ग्लैंड, तो थायराइड ग्लैंड की प्रॉपर फंक्शनिंग जो होती है वो सोडियम नहीं करती, आयोडीन करता है। आयोडीन का काम है भी, किसका काम करना भी, प्रॉपर फंक्शनिंग करना थायराइड की। देखिए मैं आपको बता देता हूं, थायराइड ग्लैंड जो होती है, थायराइड ग्लैंड जो होती है, ग्लैंड जो हमारे गले में होती है, गले में होती है, एच शेप की होती है, ऐसे करके ऐसे। इसके ऊपर चार जो होती है पैराथायरॉयड ग्लैंड होती है। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पैराथायरॉयड ग्लैंड कहाँ और कितनी होती हैं, तो चार होती हैं। किसके ऊपर? थायराइड ग्लैंड के ऊपर होती हैं। थायराइड ग्लैंड जो है एक हार्मोन रिलीज करती है जिसका नाम होता है थायरोक्सिन हार्मोन। कौन सा हार्मोन रिलीज करती है? थायरोक्सिन हार्मोन, हार्मोन रिलीज करती है। और थायरोक्सिन हार्मोन जो है एक पिगमेंट बनाती है जिसका नाम है आयोडॉक्सिन, आयोडॉक्सिन। और आयोडॉक्सिन में एक एलिमेंट पाया जाता है जिसका नाम है आयोडीन। क्या नाम पाया जाता है? आयोडीन। आयोडीन जो है वो किसको संरक्षित करती है? ग्वाइट, सॉरी, आपके जो है थायराइड ग्लैंड को फंक्शनिंग करती है, अच्छे से चलाती है। अगर थायराइड ग्लैंड खराब हो गई तो आयोडीन की कमी हो जाएगी। आयोडीन की कमी होने से थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाएगी और इस रोग को अपन कहेंगे ग्वाइटर। ग्वाइटर मतलब घेंगा रोग हो जाएगा, ठीक है। घेंगा क्या होता है? जो थायराइड ग्लैंड अच्छे से काम नहीं करती तो आयोडीन की कमी हो जाती है और जिसकी वजह से क्या हो जाता है? घेंगा रोग हो जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है। तो ये सारा फंक्शनिंग था। तो तो इसका राइट आंसर क्या होगा? केवल एक जो होगा इसका ठीक होगा, तो एक ही जो होगा इसका ठीक होगा। अब देखिए हिंदी इसकी गलत है भाई, हिंदी इसकी गलत है, हिंदी मीडियम वाले देख लेना। इसने पूछ रहा है नीड इज करेक्ट, कौन सा करेक्ट है ये पूछ रखा है, इसने नहीं दे रखा, नहीं को काट लेना, ठीक है, सही रहेगा। सोडियम, सर जी सोडियम क्या करता है बॉडी में? सोडियम इसको भी बता ही दो। सोडियम जो ना ब्रेन और ब्रेन एंड हार्ट को फंक्शनिंग करने में, प्रॉपर फंक्शनिंग में सहायता करता है। ब्रेन और हार्ट के प्रॉपर फंक्शनिंग में कौन सहायता करता है? आपका जो है सोडियम जो है सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which one of the following is an inactive vitamin D? कौन सी विटामिन डी है? देखिए हम सभी को पता है विटामिन डी जो होती है उसका रासायनिक नाम जो होता है वो कैल्सीफेरोल होता है और इसी कैल्सीफेरोल से किसका निर्माण होता है? कैल्शियम का निर्माण होता है। और इसी कैल्शियम, यही कैल्शियम किसको मजबूत करती है? बोन को मजबूत करती है, बोन को मजबूत करती है। ये बात मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो इसकी कमी से बोन जो है वो कमजोर हो जाते हैं विटामिन डी की कमी से। तो इसमें देखो एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड किसका केमिकल नेम है? ये तो आपके विटामिन सी का नाम है, विटामिन सी का नाम है। चलिएगा, टोकोफेरोल रथ एक टोफी विटामिन के का है भाई। थाइमीन, थाइमीन रथ थे, थे दूसरे नंबर पे है तो बी का है। देखिए रासायनिक नाम याद करने की दोबारा बता देता हूं, कंफ्यूज मत होना। रथ एक टॉफी, आपको बस ये ही खानी है और कुछ नहीं खाना है। आपको ध्यान रखना है विटामिन ए का नाम रे से स्टार्ट होगा, बी का थे का थे से, सी का ए से, डी का कै से, ई का टो से और के का फी से। आपको कुछ नहीं करना, बस ये देखना है कि A B C D E हाँ के, ठीक है ना भाई, सीरीज में स्टार्ट होगा। तो टोकोफेरोल, देखिए गलती हो गया ना, ई आएगा इसका, ई आएगा, इसीलिए आप ये ट्रिक याद रखना, आपको एक भी केमिकल नाम याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इसमें कैल्सीफेरोल है, कैल्सीफेरोल, एर्गो कैल्सीफेरोल जो होगा इसका राइट आंसर होगा, तो D B is the right answer of this question. ठीक है भाई, तो ये हड्डियों को मजबूत करता है। एक बात याद रखिएगा, हड्डियों को मजबूत करता है तो सिंपल सी बात है, विटामिन की कमी से हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, और विटामिन या कैल्शियम की कमी से, इन दोनों की कमी से, कमी से कौन कौन से रोग होंगे? एक तो हो जाएगा आपको रिकेट्स चाइल्ड में, बच्चों में तो हो जाएगा चाइल्ड में हड्डियां कमजोर होना, और एक हो जाएगा ओस्टियोमलेशिया, ओस्टियोमलेशिया ये हो जाएगा एडल्ट की हड्डियां कमजोर होना। ठीक है, एक हो जाएगा लेगबो, लेगबो घुटने जो है आपके भिड़ने लगेंगे एक दूसरे से। ठीक है, एक सॉरी चौड़े हो जाएंगे घुटने, चौड़े हो जाएंगे लेगबो, और एक होगा नोकनी, इसमें घुटने जो हैं एक दूसरे के साथ भिड़ने लग जाएंगे। ठीक है, इतने रोग जो हैं किसकी कमी से हो जाते हैं? विटामिन की, विटामिन डी की कमी से या कैल्शियम की कमी से हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका, Which of the following is another name of K, vitamin K का। तो मैंने आपको वही कहा है, कुछ नहीं करना, आपको एक लिख लेना, रथ एक टॉफी, ये लिख लेना है, और लिख के ए बी सी डी चला देनी है, A B C D E K, बस कुछ नहीं करना। यही तो चार विटामिन होती हैं, यही तो चार विटामिन होती हैं। देखो भी अब स्टार्ट करते हैं इनका काम। अच्छा, विटामिन के का नाम पूछा है, चलिएगा देख लेते हैं। के का नाम किससे स्टार्ट होगा? पी से स्टार्ट होगा। किससे होगा? पी से। देखो ये रहा, के का नाम पी से स्टार्ट होगा। यहां पर फी कौन है? पाइलो। ये लो भाई, आंसर मिल गया। इतनी जल्दी, इतनी जल्दी आंसर मिलता है क्या किसी का? ये मिल गया भाई। ठीक है, तो इसका मतलब आपको स्मार्ट स्टडी करनी है। थे, थे से स्टार्ट यानी ये बी का है, क्लियर, ये बी का है और ऐसे ही है, तो ये जो होगी राइट आंसर होंगे। तो केमिकल नेम जो है आपको याद नहीं करनी है, आपको डायरेक्ट याद रखना है, रथ एक टॉफी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, चलिएगा देखते हैं, विटामिन से ही क्वेश्चन है। Deficiency of causes the rickets, rickets in children. मैंने अभी अभी बताया बच्चों में, बच्चों में विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, तो बच्चों में विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है। तो देखिएगा अभी विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा हो जाता है, रिकेट्स हो जाता है। बड़ों में ओस्टियोमलेशिया हो जाता है, लिख लेना ओस्टियोमलेशिया एडल्ट में हो जाता है, लेग बो हो जाता है, नोक नी हो जाता है, नॉक नी हो जाता है। इतने डिसऑर्डर विटामिन डी की कमी से होते हैं। विटामिन ए, विटामिन ए जो है आंखों से संबंधित है, यानी कि इसकी कमी से आंखों में कमजोरी आ जाएंगी। कौन कौन सा रोग हो जाएगा? पहला नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी जिसको अपन बोलते हैं ब्लाइंडनेस। दूसरा जीरोप्थैल्मिया, दिखेगा ही नहीं, दिखेगा ही नहीं व्यक्ति को, ठीक है। तीसरा कोरोनोसिस, कोरोनोसिस आपके बाहर की आवरण होता है कॉर्निया, कॉर्निया में सूजन आ जाता है, आंख, आंख आ जाती है, वो कहते हैं ना ये बिल्कुल सूज जाती है यहाँ से, इसको बोलते हैं कोरोनोसिस। और जहां पर भी एक और वर्ड बता रहा हूं, जहां पर भी ओ पी टी एच मिल जाए, ऑप्थ रूट वर्ड है भाई किसका, आई का, जहां कहीं भी ऑप्थ मिल जाए वहीं पर आप किसको ठोक देना, वहीं पर आप विटामिन ए को ठोक देना। चलिए रवि clear. Vitamin E, vitamin E रथ एक टॉफी, टोकोफेरोल, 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 इसका काम क्या है? देखिए ये क्या करती है, ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के लिए अच्छी होती है, ठीक है भाई, उनको अच्छा करती है। इसकी कमी से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स खराब हो जाएंगे, या फिर आप कह सकते हो इसकी कमी से महिलाओं में बांझपन, अनफर्टिलिटी, पुरुषों में मैन पावर की कमी, यानी कि वो भी अनफर्टिलिटी ही होता है, अनफर्टिलिटी, अनफर्टिलिटी जो होगा हो जाएगा विटामिन ई की कमी से। विटामिन सी स्किन से संबंधित है, रोग हो जाएगा स्कर्वी, मसूड़ों से खून आने लगेगा, मसूड़ों से खून आना, ठीक है भाई, ये आपकी स्कर्वी है। क्लियर भी? तो ये विटामिन जो है अलग-अलग विटामिन के अलग-अलग काम। बी का बेरी बेरी, बी का बेरी बेरी, के का ब्लड क्लोटिंग ना होना, ठीक है। तो ये जो है जितनी भी डिसऑर्डर्स जो हैं वो विटामिन्स की कमी से होते हैं। I hope ये चीजें जो हैं आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। आज के लिए इतना ही। ये न्यूट्रिशन का चैप्टर और चलेगा, आगे जितनी भी क्लासेज आएंगी उनके अंदर हम करते हुए चलेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास के साथ। जय हिंद साथियों, जय भारत।